जिन लोगों ने कभी गमले में मूली ले उगाई, वो ख्रोटों को देखकर हैरान होने ही होने हैं। अध्यक जी, हम आप लोग तो, जो कभी जमीन पर उत्रे ही नहीं, जीनों ने हमेशा गाड़ी का चिशा डाउन करके दूसरों की गरीबी देखी हैं, उन्हें सब हैरान करने वाला लग रहा है। जब ऐसे लोग भारत की स्थिती का वनन करते हैं, तो ये भूल जाते हैं कि भारत में 50 साल तक उनके परिवार ने राज किया था। एक प्रकार से जब भारत के इस रुप का वनन करते हैं, तब वो अपने पुरवजों की विफलताओं का जिक्र करते हैं। ये इतिहाद का बाह है। और इनकी दाल गलने वाली नहीं है। इसलिए नई नई दुकाने खोल करके बैठ जाते हैं। हादरिय दगी। अधनियत्यक जी, इन लोगों को पता है, कि इनकी नई दुकान पर भी कुछ दिनों में ताला लग जाएगा। और आज इस चर्चा के बीच देश के लोगों को मैं बड़ी गंबीरता के साथ इस गमंडिया गडबंदन की आर्थिग नीती से भी सावधान करना चाहता है। ये देश में ये गमंडिया गडबंदन ऐसी अर्थ मवक्ता चाहता है, जिससे देश कमजोर हो और उसका सामर्थ बढ़न पाए। हम अपने आसपास के देशों में देखते हैं, जिन आर्थि नीतियों को लेकर के कॉंग्रेस के और सुथ साथी आगे बढ़ना चाहते हैं, जिस प्रकार से खजाने से पैसे लुटा कर बूट पाने का खेल खेल रहे हैं, हमारे आसपास के देश के भालात देख लीजिए, दुनिया के उन देशों की स्थिती देख लीजिए, और मैं देश को कहना चाहता हूं, इनसे सुधरने की मुझे कोई अपेक्षा नहीं है, कोई जनता इनको सुधार देगी। अदर्णिया अदर्जी, इस प्रकार की चिजों का दुष्पर्लाम हमारे देश पर भी हो रहा है, हमारे राज्यों पर भी हो रहा है, चुनाव जीतने के लिए अनाप सनाप वाइदों के खारां, कि अब इन राज्यों में जनता के उपर नए नए दंड डाले जा रहे हैं, नए नए डोबोज डाले जा रहे हैं, और विकास के प्रोजेक्स बंद करने की गोशना की जा रहे हैं, विजिवत रुप से गोशना की जा रहे हैं, आदरिने देख जी एक गमंडिया गरबंदन की जो आर्थिक निती है, उस आर्थिक नितियों का मैं पर नाम साब देख रहा हूं, और इसलिए मैं देश वाजियों को सत्य समझाना चाहता हूं, ये लोग एक गमंडिया गरबंदन ये लोग भारत के दिवालिया होने की गारंटी हैं, ये एकोनोमी को डुबाने की गारंटी हैं, ये दबल लिजिट महंगाई की, ये पालिसी पैरालिसी की, ये अस्थिर्ता की, ये अस्तिर्ता की, ये करप्शन की, ये करप्शन की, ये तुष्ठी करण की, ये परिवारवाद की, ये भारी बेरोजगारी की, ये आतंक और हिंसा की, ये भारत को दो सतादी पीछे पहुचाने की गारंटी है, ये कभी भारत को तो फ्री अर्थववस्ता बनाने की गारंटी नहीं दे सकते, ये मोधी देश को गारंटी देता है, कि मेरे तीसरे कारकाल में, मैं हिंदुस्तान को तौक फ्री की, तौक फ्री की पोजिशन में लाके रहूँगा, ये मेरा देश को गारंटी है, झाल बड़खवस्ता बाहिए लादी आपकाल में, मैं हुआगार देश वार्थवस्ता बाहिए लादी धूता बड़खवस्ता बाहिए.